हाय गाइस, आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं trademark की डेफिनेशन, trademark के Essentials क्या हैं एक गुड trademark होने के लिए, trademark के Functions क्या क्या हैं या trademark के characteristics क्या क्या हैं। तो इन सभी टॉपिक को हम विद एग्जांपल्स की हेल्प से डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर, ताकि आपको trademark के इन चार टॉपिक के रिगार्डिंग कंसेप्चुअल क्लियरिटी हो जाए। तो चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि trademark क्या है। वैसे तो हमने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर trademark के रिगार्डिंग बेसिक्स कंसेप्चुअल क्लियरिटी को डिस्कस किया था, लेकिन एक बार फिर से हम देख लेते हैं कि trademark क्या है। Trademark एक विजुअल सिंबल है, एक in the form of the word, device या लेबल, जो कि अप्लाइड होता है आर्टिकल ऑफ कॉमर्स के ऊपर। किस लिए होता है? ये इंडिकेट करता है परचेजिंग पब्लिक को कि जो गुड्स वो परचेज कर रहा है वो एक पार्टिकुलर पर्सन से रिलेट करती है या उसके द्वारा या उसकी कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर्ड हैं, जो कि डिस्टिंग्विश्ड है उसके जैसी सेम सिमिलर गुड्स से जो कि मैन्युफैक्चर्ड है या डेल्ट करती है किसी अदर पर्सन से। अब डिस्कस करते हैं इसकी Definitions क्या हैं trademark. Trademark Act के सेक्शन टू वन जेड बी के अंदर trademark को डिफाइन किया गया है, जिसमें क्या कहा गया है कि trademark क्या है, एक मार्क है जो कि कैपेबल ऑफ बीइंग रिप्रेजेंटेड है ग्राफिकली एंड जो कि उस गुड्स या सर्विस को जो कि एक पर्सन से रिलेट करती है उसको दूसरे पर्सन की उन गुड्स से डिस्टिंग्विश करने में कैपेबल होता है। और इसमें क्या इंक्लूड it क्या इंक्लूड हो सकता है कि शेप ऑफ गुड्स हो सकती है या उनकी पैकिंग हो सकती है या कोई कॉम्बिनेशन ऑफ कलर हो सकता है। अब सेक्शन टू वन एम डिफाइन करता है मार्क, जो कि हमने ऊपर जो, जो कि हमने ऊपर वाली डेफिनेशन के अंदर दिया गया है कि मार्क, तो उस मार्क के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं वो सेक्शन टू वन एम के अंदर डिफाइन है, जिसमें मार्क को डिफाइन किया है एज ए डिवाइस, ब्रांड या कोई हेडिंग हो गई, लेबल हो गया, ticket, name, signature, word, letter, number, shape of the goods, या फिर पैकिंग हो गई उस गुड्स की, कॉम्बिनेशन ऑफ कलर हो गया या एनी कॉम्बिनेशन there of. इन दोनों Definitions को रीडिंग करने के बाद हम, हम कंक्लूड कर सकते हैं कि जो definition of trademark है वो एक इंक्लूसिव है, एग्जॉस्टिव नहीं है। यानी कि इसके अंदर हम कुछ और चीज़ें भी इंक्लूड कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह की रिस्ट्रिक्शन या लिमिट्स नहीं है, भी यही चीज़ें ही trademark होगी। यहाँ पर बहुत सारे कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं वर्ड्स के, नंबर्स के, लेटर के, जो कि एक क्रिएट लेटर्स जो कि क्रिएट करते हों trademark को। Distinctiveness is a hallmark of the trademark.
अब बात करते हैं Essentials क्या है एक गुड trademarks के, यानी कि हमें जब भी trademark रजिस्टर करवाना है या फिर हमें अपनी ब्रांड के trademark को पॉपुलर करना है तो उसके लिए एक अच्छे trademark का होना ज़रूरी है। तो उस अच्छे trademark को किस चीज़, क्या क्या चीज़ें उसके लिए रिक्वायरमेंट है, तो वो चीज़ें हम अभी डिस्कस करेंगे।
डिस्टिंक्टिव trademark होने के साथ साथ में उसमें ये फॉलोइंग एट्रीब्यूट्स होने भी ज़रूरी हैं।
जैसे कि अगर वो एक trademark एक वर्ड है तो वो क्या होना चाहिए, easy to pronounce and remember. अगर वो वर्ड है trademark, अगर वो प्रोनाउंस करने में इजी है, याद करने में इजी है, तो वो ज़्यादा कस्टमर, पोटेंशियल कस्टमर को लेके आएगा। अगर आपका trademark इस तरह का है जो कस्टमर याद ही नहीं कर सकता या उस या उसको प्रोनाउंस करने में दिक्कत होती है, तो वो आपकी कंपनी के प्रोडक्ट्स की सेलिंग के ऊपर इफेक्ट डालेगा। अगर वो trademark एक डिवाइस है तो वो क्या होना चाहिए, capable of of being described by a single word, यानी कि जो trademark है वो डिवाइस है, उसको डिस्क्राइब करने में हमें एक बड़ी सी डेफिनेशन देने की जरूरत ना पड़े, हम सिंगल वर्ड में उसको डिस्क्राइब कर सकें, इस तरह का trademark होना चाहिए। और जो trademark के अंदर जो करैक्टर्स हैं वो ऐसे होने चाहिए कि जो कि उस trademark को स्पेल करे करेक्टली और लिजिबली उसको राइट करने में हेल्प करे। नेक्स्ट is जो trademark है वो शुड बी शॉर्ट होना चाहिए, जैसे कि जैन हो गया, टाटा हो गया। और trademark क्या है, वो शुड बी अट्रैक्टिव होना चाहिए आइज़ के लिए, यानी कि कैची होना चाहिए आइज़ के लिए। एंड द लास्ट Essentials हम क्या कहेंगे कि यह है जो कि trademark है वो रजिस्ट्रेशन की जितनी भी रिक्वायरमेंट है इस एक्ट के अंदर प्रोवाइड की गई वो सारी की सेटिस्फाई करनी चाहिए। अब डिस्कस करेंगे हम इसके Functions, trademark के फंक्शन क्या है। जैसे हमने अभी अभी डिस्कस किया है कि, कि trademark है वो इंडिकेशन देता है परचेजर या possible purchaser in future regarding the manufacture और क्वालिटी है जो उस गुड्स की उसके बारे में। और परचेजर को वो एक सेटिस्फैक्ट्री एश्योरेंस देता है कि जो गुड्स है उसकी क्वालिटी है जिसको वो बाय करने जा रहा है वो बढ़िया होगी, और जो गुडविल है उस प्रोडक्ट की, उस ब्रांड की, उस कंपनी की, वो उसके trademark के थ्रू ही रिफ्लेक्ट होती है। इसके Functions को हम स्टेप बाय स्टेप क्लासीफाई किया गया जो कि चार कैटेगरीज के अंदर अब उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्या कहता है कि trademark आइडेंटिफाई क्या करता है उस प्रोडक्ट को और उसके ओरिजिन को, यानी कि वो trademark किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है, किस कंपनी से रिलेट करता है, कहाँ से वो प्रोड्यूस हुआ है। फॉर एग्जांपल देखें तो वीडियोकॉन एक ब्रांड है, वो सिग्निफाई क्या करती है कि एक इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स को जो कि प्रोड्यूस किए जाते हैं वीडियोकॉन कंपनी ऑफ इंडिया के द्वारा। यानी कि हम जैसे भी किसी गुड्स के ऊपर वीडियोकॉन trademark लगा हुआ देखते हैं तो अंडरस्टूड है कि वो उस पार्टिकुलर वीडियोकॉन कंपनी के थ्रू ही बनाए गए हैं, मैन्युफैक्चर किए गए हैं। सेकंड फंक्शन है कि it guarantees its established quality, यानी कि trademark है जो एक कस्टमर के माइंड में इमेज बना देता है उस पार्टिकुलर गुड्स की क्वालिटी के रिगार्डिंग।
फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे हम कोलगेट की बात करें तो कोलगेट है, उसकी क्वालिटी वेल इस्टेब्लिश्ड है और जो उसका परचेजर है कोलगेट टूथपेस्ट का, वो अश्योर्ड है कोलगेट की क्वालिटी के रिगार्डिंग, यानी कि उसे पता है कि कोलगेट टूथपेस्ट की किस क्वालिटी क्या है।
trademark का थर्ड फंक्शन कहें तो यह एक एडवर्टाइजमेंट के रूप में भी काम करता है उस प्रोडक्ट की, यानी कि जो भी कंपनी है चाहती है अपने प्रोडक्ट को पॉपुलराइज करना पब्लिक के अंदर, तो उसको अपने प्रोडक्ट को एक ट्रेड नेम देना पड़ेगा, फिर उसको क्रिएट करना पड़ेगा अपनी ब्रांड वैल्यू। जैसे कि लक्स एक पॉपुलर ब्रांड है सोप की, नहाने के साबुन की। It creates an image of the product in the mind of the public. जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें trademark है पार्ले का, उसके उसने क्या है कि लोगों के माइंड के अंदर एक इम्प्रेशन या इमेज बना दी है उस प्रोडक्ट की क्वालिटी के रिगार्डिंग या उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। जैसे कि जब भी हम पार्ले नाम सुनते हैं या पार तो पार्ले जी जब भी नाम सुनते हैं तो हमारे सामने एक इमेज आती है एक छोटी सी लड़की की जो बिस्कुट के उस पैकेट के ऊपर लगी होती है, और वो पार्ले जी बिस्कुट्स हमारे माइंड में आ जाते हैं उसी टाइम। तो ये उस प्रोडक्ट की क्वालिटी यानी कि उस कंपनी के द्वारा बेचे जाने वाले बिस्कुट्स हैं या कन्फेक्शनरीज है, उनकी इमेज बना रखी है लोगों के पब्लिक के माइंड के अंदर। अब डिस्कस करेंगे trademark के characteristics क्या हैं। बहुत सारे जुडिशियल वर्डिक्ट्स के आधार पर कुछ essential characteristics हैं, उनको कुछ इस तरह से हाईलाइट किया जा सकता है, जैसे कि जो डेफिनेशन है ऑफ trademark की और जो मार्क की है वो इंक्लूड क्या करती है within itself a trade name, जिसके अंदर वो आर्टिकल और गुड्स हैं वो सोल्ड की जाती हैं। जैसे बजाज और गोदरेज हैं, वो एक कॉरपोरेट नेम है, वो पर परमिसेबल है। सेकंड है कि trademark एक तरह की प्रॉपर्टी है और इसको लॉ के अंदर प्रोटेक्शन भी है। ये प्रॉपर्टी किस तरह की है? intellectual property, जिस तरह से कॉपीराइट हो गया, पेटेंट हो गया, इस तरह से इसको भी एक intellectual property माना गया है और इसको लॉ के अंडर प्रोटेक्शन प्रोवाइड है।
Trademark क्या है, जनरली ट्रांसमिटेड होता है in connection with the goodwill of the business. जब भी हमें trademark ट्रांसफ़र करना होता है तो वो उस बिजनेस की गुडविल को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, इसलिए लॉ है वो does not recognise the transfer of the trademark per se, यानी कि वास्तव में जो लॉ है वो trademark के ट्रांसफ़र को separate from the goodwill of the business recognise नहीं करता। नेक्स्ट इज trademark है वो रजिस्टर्ड हो सकता है, अनरजिस्टर्ड भी हो सकता है। रजिस्टर्ड trademark के कुछ अलग बेनिफिट हैं। यह ओनरशिप है वो trademark की अश्योर करता है और अनेबल करता है उस ओनर को उस trademark के to avoid the prove his proving his title against the infringement of the trademark. यानी कि जब भी trademark का इन्फ्रिंजमेंट होता है तो उसको अपनी ओनरशिप प्रूव करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ऑलरेडी उसके पास ओनरशिप है, उसने रजिस्टर्ड करवा रखा है। बट जहाँ पर अनरजिस्टर्ड trademark है तो वहाँ पर उस ओनर के पास अपनी प्रोटेक्ट करने के लिए trademark को इन्फ्रिंजमेंट के रिगार्डिंग सिंपल पासिंग ऑफ का एक्शन होता है। और हम पासिंग ऑफ का जो एक्शन है उसके रिगार्डिंग जो डिस्कशन है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी playlist के अंदर ऐड करेंगे। अगर आप ये पासिंग ऑफ वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी वो वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन मिले। नेक्स्ट है कि trademark की बहुत सारी स्पेसीज हैं, जैसे कि सर्विस मार्क है, सर्टिफिकेशन मार्क हो गया, कलेक्टिव मार्क और वेल नाउन trademarks. तो इन सभी marks को हम अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है कि डिस्टिंक्टिवनेस क्या है, वो बेसिक क्वालिटी है ऑफ trademark की, यानी कि trademark के अंदर कहीं भी आपको सिमिलरिटी नहीं मिलेगी। प्रत्येक trademark एक trademark से दूसरे trademark से अलग ही मिलेगा, यह इसकी एक बेसिक क्वालिटी है। आई होप कि आपको इस वीडियो के थ्रू trademark के रिगार्डिंग, इन टॉपिक के रिगार्डिंग जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनके भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। Thanks for watching video, like and subscribe for more such video.